सभी बच्चों का बच्चों की इस बाल सभा में स्वागत है बच्चों के साथ उनके माता-पता का भी स्वागत है और इस लुकावन के पूरे पिरियड में हम लोग बच्चों को ऐसे परसंद बताएंगे जो बच्चों के जीवन में दिश्खा देने का काम करें ऐसे महापुरुष्ट जो बच्चों के जीवन के पत्रद्रशक बन सकें, उनके बारे में बच्चों को हम भबत कराएंगे, आज मैं बहुत धन्यवाद करना चाहूंगा, आधरणी ये श्री मुकुलकर जी का, जिन्हों ने ये समय निकाला हम लोगों के बीच, और आज उपस्थे से हमारी बाल सभ भाशा में, बच्चों के लिए जो चीजें, जो बातें, स्वामी विवेक अरंद जी के जीवन चलत्रे में से उप्योगी हो सकती हैं, बताएंगे, बच्चों के साथ, बच्चों की भाशा में, बाल सभावें, आप सभी का स्वागत, धन्रवाद आधरणी मुकुल नमस्कार, आज हम कथा गतन के लिए एकत्रित आये हैं, यह भाशन नहीं है, कथा गतन है, कहानी सुन्नी है, और वो भी एक ऐसे महापुरिश की कहानी सुन्नी है, कि जो खुद कथा बताने में बड़े मास्टर थे, मास्टर स्टोरी टेलर उनको कहा जाता था, ऐसे स्वामी वेकानंद की कथा, उनके बच्चकं से तो शुरू करी सकते हैं, लेकिन मित्रो, आप लोगों को मैं पहले यह बताना चाहता हूं, कि स्वामी वेकानंद की कथा सुने किसलिए, तो हमको पता चलता है, कि स्वामी वेकानंद हमारे जैसे ही थे, एक ऐसे परिव में पैदा हुए थे जिस परिवार में पिता जी वकील थे समृत थे आज की जैसे मिडिल क्लास करिवार होता है परिबार में थे माँ अध्यूंत धर्मिक थी ay cry contribute के भेदिधि और भूनेश्वरी देवी काश्य वीश्वनात की पूझा करती थी उन्हें तो बीजेंगे एति या धारीना अपने महा याधारीना बिल्कुल अपने जैसी माढ़ी भ्लेंदर की और चांशी विश्वनात की कृपा से उनको यह पुत्र पराप्त हुआ असे उसका नाम भी वीरेश्वर रखा और विरेश्वर बचपन में इतना कभिन नाम नहीं बोल पता था तो बिले बिले कहते थे वीरे का हो गया बिले तो बच्कत में यह बिले था कि को हमारे जैसे ही सामान जीवन जीने वाला सब rubbish पिधा जी सुबह घुडागाली में बैट करके बग्गी उस समय की बग्गी में बैट करे कोड जाते थे यह जो गोड़ागारी चलाने वाला जो सायक है ड्राइवर चालक यह सायक सायक कहते हैं गोड़ागारी के ड्राइवर को देखो एक नई बात सिखा दी मैंने आप पूजा शब्द का अरत होता है उनके जैसा बन सके इसने विवेकानन्द बन सकते हो आप सब लोग विवेकानन्द बन सकते हो मैं यह कथा इसले सुनाओंगा कि विवेकानन्द बने हम में से कुछ कि अननन नलेच और जलोग दो नरेंद्र का मैं तो पहला ही बात तो यह जायक को देखते ते की हैं इस care तो उस वालक के मन में विश्व का सबसे समर्थ वेक्ति उसका पिता और उस समर्थ वेक्ति के उस शक्तिशाली वेक्ति के आए बैसे लोट के मूंबट को आने जाने को नियनत्रित करता है कंट्रोल करता है वह यहने सायग तो मांको जाकर बिले छोटा सा कहता है मांको मांपाता है बड़ा होकर के मैं क्या बनूंगा माने का क्या इता हमारे जो सबसे बड़ी एक बड़ा कंट्रोल वाला एक लेगा लेकिन मा के संसकार देखो मा ने ले जाकर के घर में वह भगवद जीता वाला चित्र था कृष्ण सारत्य कर रहे है अर्जुन पीछे खड़ा है और कृष्णा अर्जुन को भगवत जीता सुना रहे माने वो चित्र दिका करके कहा बिले को हाँ हाँ बिल्कूल सारत ही बनना लेकिन इसके जैसा सारत ही बनना पार्थ सारत ही बनना संस्कार ऐसे दिये जाते हैं तो एक अत्यंत धार्मिक मां जो रोज पुजा करती थी जो इश्वर पर आश्टा रखती थी निष्ठा रखती थी ऐसे घर में जन्म हुआ पिथा जी भी वैसे ही और नरेंद्र बड़ा चंचल बालत जिसके अंदर उर्जा होती है वो चंचल ह लल्लू एक जगह बैटा रहता है लल्लू नहीं हो ना तो आप भी शेतानी करती थी यह भूनेश्वरी देवी मैंने काशी विश्वनात को प्रार्थना करके बच्चा मांगा था कि मेरे को एक पुत्र देना पता नहीं उस बोले बंडारी ने अपना कोई गणव भूत मेर मामा ने अपने अनुभाव में बताया है कि बच्पन में जब वह शांत नहीं होता था खुब अधर उधर दौरता था तो मा उसको बैठा करके उसके ओपर पानी डाल करके शिव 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 करके बढूआ घ्र तो डिकांगी तब मानेंगे और नरेंदर अपने चार दोस्तों को लेकर करके बैटा है कौन जादा तेर ध्यान लगाता है जिसके आँख पहले खुली वो हार गया जादा दिर आखे बंद करके कौन बैटे का सारे आखे बंद करके बैटे फिर सब तुम्हारे मेरे जैसे ही सैतान है ना थोड़े दिर में एक आख खुल के किसी ने देखा कौन देख तो नहीं रहा फिर धूसरे ने आख खुल के देखा सब एक दूसरे के करफ देख रही नरेंद्र को छोड़ करके सब की आख खुल गई नरेंद्र आखे बंद करके बैटा है और सब कह रहे अरे या और यहीं जीच जाएगा चल चल आखे बंद कर ले इसको बताएंगे नहीं हमने खोली थी फिर बंद कर ली सबने आखे फिर किसी ने आख खोली एक ने आख खोली महेंद्र नाम का बच्चा था उसने आख खोली और महेंद्र को क्या देखता है नरेंद्र के पैर के उपर घुटने के उपर एक नाग क प्लास्टिक का साप डाल दिया तो कैसे भागोगे फर ये तो ध्यान में चला गया श्रीजी के ध्यान में चला गया शायद इसलिए नाग आगा था तो वह चड़ानाग ऊपर कंदे के ऊपर कंदे से पीछे सिर पे और ये लोग भागे भूनेश्वरी देवी के पास देखो देखो नरेंद्र बैटा और उसके उपर नाग साप चड़ गया साप चड़ गया इनको पता नहीं नाग है नाग पता होता है नाग तो विशेला होता है सारे साप विशेले नहीं होते नंब्य परतिशत साप विशेले नहीं होते डरनी क्या आवश्यक्ता नहीं होता है पा आई माने जोर-जोर से दर्वा जा ठोका और वो सांप ऊपर रशांत बैटा रहा और फिर बाद में निकल गया नाग और उसके बाद ने ये उठा इसको जब बता है लोगोंने कि नाग चड़ गया तो मेरे को तो पता ही ने ऐसे बच्पन से मने कागर हो जाते हैं लेकिन था ने तो पेड़ के ऊपर है फलाना फनाना बोट फ्रिक्ष यह मनने वाला नहीं था आप भी नहीं मानते हो ना मद एप्जिशा कर देहरी पर बैठो मा गेती है सांज ढले मत सो शाम के समय और सोगे तो आल्ची बन जाओगे नहीं मानते है अपन क्यों नहीं सोना कारण बताओ वैसे ही वो नरेंदर भी क्यों बहुत ब्रह्मराक्ष से तो यह क्या करता है ब्रह्मराक्ष जाएगा खाजाएगा खीक है एक दिन शाम को देखा सांज ढल गई सूरज बत्ती जल गई सूरज ढल गया उसके बहुजूद भी नरेंदर घर पे नहीं आया मा परेशन सारे मित्रों को पूचा कहा गया बहुत पता नहीं कहा गया और इतनी में एक मित्रे ने कहा चुगली तो करती द Umarnat सबको कहा था किसी 75 अदबता ना वा को तो बिलकुल पता न आज साल की उमर का नरेंदर कह चलागया उस बग veggie Baptist में स्चला गया जिस बगीow के बारे में लोग कहते थी की भ्रह्मर मां भीचारी लाल्टेन ले लेकर कर रात को किसी दौ नौकरों को लेकर के उसमाली को जगा है माली को लेकर के पूरे नरेन नरेन आवाज दे रही है नरेन उपर बैठा पेर पेड़ पे उसी वटय रुक्षय पे जिस पर ब्रह्मर आक्षच से बताया था माने चड़के होंगा अरे वो खा जाता है तो भले देखते हैं कैसे खाता है मैं कोई कम थोड़ी हो हनमान जी की कथा सुनिए मैंने हनमान जी जब तक मां और माली को यह नहीं मानवा लिया कि ब्रह्मराक्षास नाम की कोई चीज होती नहीं है आप डराने के लिए कहते हो आम तोड़े नही मिया के लिए आपने ब्रह्मराक्षास का है में नहीं जाया है इसलिए बच्चों यह जब तक शेट नहीं बनवा लिया उत्रेनी ऊपर से नीचे िए एसे थे मानद काद में हनुमान जी की का्ता है किषे हैं डगां सब्साइबार इस यहां साम के एंद साला होता है जрост में वाझ पर holy लिखाए शास्त्रों में लिखाए तो फिर वो कहा मिलेंगे जीवीते तो मिलना पड़ेगा न उनको मैं तो बच्पन से अनुमान जी को आदर्स मानते हूं में उनको मिलना चाहता हूं आड्रेस बताओ अब वो बिचार कताकार क्या अड्रेस बता है उसने तो पड़ी करना पड़ता है जान करना पड़ता है तब हरण करना दर्शन देते हैं अच्छा चलो तो फिर की यह काम कर लेते हैं विद्धाले में अंग्रेजी शिक्षा घर में धर्म शिक्षा संदर्शमन में चल रहा है यह सच है कि वह सच अंग्रे जी शिक्षार बात में शंका लेने को कहती है श्रद्धा नहीं किसी बात को श्रद्धा प्रश्ण को मना नहीं करती है अंद विश्वास होता है अंद श्रद्धा नहीं होती है श्रद्धा तो खुली आखों से की जाती है प्रश्ण पूछ करके की जाती है नरेंद तेरे को बताएंगे कि आपके मेरे जैसी थे बहुत ज़्यादा बाद में तो उनके बारे में प्रोफेसर फिलिप्सुर्वर्ड इंडिर सिटी के उसने लिखा प्रोफेसर जॉन राइट हॉर्वर्ड इंडिर सिटी के उन्होंने स्वामीवेकानन का वहां शिकागों की वह स एक पाद की तनी बुद्धि है कि एक ट्राजू के एक पलडे में घृकनद्र की बुद्धी ये लेकिन जाने में अंबर नया आते थे तुम्हारे सिए भीये में 44 3 सबीटीपर सेट्रीट टर्इलग मार्क रूते सेकंडेंट बंद सकते सबस्क्रीट समस्क कलास वालों का नहीं मुझे इसलिए आप चिंता मत करना उखान कर दो जोफरिघो क्यार में से धार रूक विद्धाले में शंकाद गरमें स्ठाध है इसके बीच में नरेंद्र तयार हो रहा है एक दिन मन ने प्रश्णा है मुझे जीवन में करना क्या है यह बं मुझे पर कुरांतिकारिकों को सुनते थे तो वो बन जाएंगे उनके उनके कक्षा में का माईकल मदूसुदनदत्त करके था मदूसुदनदत्त उसका का मार इसान की बन जे तो वो भी एक अट्रैक्ट करता था missionari यह आकर के missionary school में पड़े थे तो फादर आकर के कहता था इसा मस्य को मान लो लेकिन इनके मन में आता था नहीं नहीं ऐसे कैसे होता है क्या बख्वान होता है तो कहा होता है में प्रश्ना आता था मैं कौन हूँ इसले पैदा हुआ ले प्रश्न लाइन पे आगया विद्धर हानुमान जी कहा रहते यह पूछ रहते अभी तक ब्रह्मर आक्षास कहा रहते पूछ रहते हैं वह सारी बाहर की पूछता आच मां तुम ऐसा की करती हो मां वैसा क्यों करत का लक्षे क्या है क्या करने के लिए मैंने जन्म लिया है आपके मन में भी आता है ना बार बार आता है लेकिन आपन उसको और साहिड में रख देते हैं अभी दसवी का वर्श है मा कहती पढ़ाई कर फालतू के प्रश्ण मत पूछ अभी बार वी का वर्श है फालतू के प्र अब बता तुने मेरे को क्यों जन्म दिया नौ मैंने पेप में पाला दूद्ध पिला अपना बता मेरे जीवन का लक्ष क्या है मा बोली तेरे प्रश्ण मेरे नहीं पल्ले पड़ते तु फालतु की बाते मेरे के उमत पूछा कर वो भगवान ने तिरे को भीजा था ने काशी विश्वनात की पूजा की ती उसने अपने गणों में से भूत मात्रम उसके जो सारे होते हैं उनों में उन में से एक भेज़ दिया यह वीरेश्वर तो तु मेरे पास आया है उसको पूछ भगवान को जा करके तो भगवान कहा होता है देख सकते होता है तो देख स अब दूसरा प्रश्णा आगा पहला प्रश्णा अब उसके आगे का प्रश्णा बहुते हैं क्या होते हैं तो उनका पता क्या एड्रेस बताओ तो नरेंद्र ने ढूंडा शुरू कर दिया भगवाण का मिलें उसी समय उनका प्रार्थना समाज और ब्रामो समाज से परिचे वा जो निराकार की साधना अड्रेक करता है निराकार सबस्क्रइब केशोव चंद्र सेन को पूछा ब्रामो समाज वाले थे और रविंद्रनाथ ठाकूर के पिताजी थे देवेंद्रनाथ ठाकूर वो बहुत साधना करते थे और गंगा जी में एक शिकाव पे नाव पे बैट करके आखे बन करके साधना करते थे एक दिन शाम के समय कॉलेज में पढ़ने वाला नरेंद्र और घंगाजी में तैरता हुआ, कपड़े सारे गिले हो गए, वो उसकी धोती और वो उपर जबबा उसका बंगाली, कुरता, वो सारा गिला हो गया, चिपक गया, और ये युवा नरेंद्र हटा-कटा था, बहुत म फुर्बाल किलने से जरूर मिलेगा, क्योंकि उस कृष्ण ने बताई है, जो एक उंगली पर उठा लेता था गोरदन, तो शक्तिशाली ही भगवदीता जान सकता है, ये विवेकाननद का संदेश है, फुर्बाल के लो, भगवान मिलेगा, क्योंकि वो खुद फुर्बाल जान कर रहे, ये जाकर के दर्वाजा ठेला कोन आया, ब्रह्म तो नहीं आगया सामने, ये चमकदार आखो वाला और तेजस्वी गोरा चिप्ता बीच में से मांग बढ़ते थे वेकानन तो दोनों तरफ गुंगराले बाल, एकदम किसी हीरो, सारे तुमारे आज के हीरो देखा है, ब्रह्म पे भाशन देते हो, प्रवचन देते हो, ब्रह्म को देखा है, एक बार देखते रहे, उसके आखों में देविद्रा, ठाकूर क्या उत्तर दे, देखा तो ता नहीं, तो क्या उत्तर देते हैं, तो उन्हें बात टालने के लिए तो तुमारी आखें कित आते समय उसमें एक शब्द आया ट्रांस और इनके जो एक फादर थे शिक्षक्त अंग्रेजी के उन्होंने सिखाते सिखाते उस ट्रांस शब्द का आर्थ समझाते समय का ट्रांस जिसको तुम हिंदू लोग समाधी कहते हैं भावाती तवस्था यह शरीर से मन से परे चले जाना जब आप सब भूल जाते हो और शुद्य में चले जाते हो उसको समधी तो फिर न crime लगी वे आपको पता है किसी की समाधी लगी ही आप जानते हो किसी को है इनको कि अagुकरिश्टी सहाब ने जो उनको सिखाने वाले विल्लियम हस्थी जो शिक्षक्त ते तो नहीं पहागल आदमी को जानता हुआ दक्षेनेश्वर का पुजारी है रामकृष्ण परमान साथ उसका नाम है लोग कहते हैं कि उनको समादी लगती है लोग कहते हैं कि वह भावाती तवस्ता में जाते हैं अच्छा एड्रेस मिल गया उनको मिलना पड़े जाना पड़ पारिक्षा वरीक्षा आपन जैसे बीजी रहते हैं वह भी बीजी थे आज परीक्षा सेशनल है आज कॉलेज है आज इस डिबेट में जाना आ है आज वहाँ बहां बार्मों समाज में आज वहाँ पर किसी नेता का भाशन है पॉलिटिकली भी तो आपके जैसी हर बात में लगे रहते थे तो वेस्टता में जानी पहे एक दिन अचानक उनको कहा बाजु वाले महले में रामकृष्ण परमान से किसी के गर भोजन करने आए इनके स्वामिय वेकानन के इमामा थे रामचंद्रदत कहा कि उनके पास में ब तो वहां पर ठाकूर की पहली बेट हुए रामकृष्ण परमान से के दर्शन हुए तब पुछता जो अगरे कुछ नहीं है तब सिर्फ एक गीत गाया एक बाउल गीत वहां का जो बंगाल का होता है चला मना निजनिकेत ने वह गीत गाया और उस गीत को सुनकर के रामकृ इस गाने में कुछ रोने लायक था क्या यह तो अध्यात्मिक गाना था बहुत बड़ी फिलोसफी इसमें वेदान्त कि है और वेदाद्य की फिलोसोफी रो रहा है, ऐसे भाउक आदमी के पास में मेरे प्रोफेसर को को पागल है, कुछ कहते हैं, लेकिन पता नहीं क्या हुआ, मन में आकर्शन जग्या और रोज वही ठाकूर का चेहरा दिखता, फिर रामचंद्र दत्त जी को का आप तो जानते हो ले चलो, रामचंद्र दत्त एक दिन उनके मामा उनको ले गए दक्षनेश्वा, और वादक्षनेश्वार में ठाकूर के दर्शन हुए, सारे लोग बैठे हुए, किर्टन सा चल रहा है, और ठाकूर बैठे हुए, और नरेंदर रामचंद्र के साथ एक आया, ठाकूर ने पागल है एक बार मिले और यह कहां मैंने कहा था उस दिन मैंने तुमको कहा था पहुप सारे संदेश मिठाई ले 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 करके अपने हाथ से नरेंद्र को किला रहा है अब तु रो जाना अब तु जाना ही मत मेरे साथ ही रहें पता नहीं संसारियों के साथ exists ने थे तो जन्यार करके तुम्हारे जैसे वहरागी की परतिक्षा कर रहा taką संसारियों में मैंन ही लगता हो व्याकूल हो जाता है, नरेंदर को कुछ नहीं समझ में आए, ये क्या पालतु बाते कर रहे हैं, आप सोचो कल कोई सन्याजी, कोई भाबा, ये तो सन्याजी नहीं थे, इनकी तो पत्नी भी थी, महाशारदा, लेकिन उसके बावजुत पुजारी थे, कोई ऐसा भाबा आपक पर वहाँ पर ठाकूर थे, रामकृष्ण परमांग से बैठे है, पेड़ के नीचे, और नरेंदर उनके साथ फिरता फिरता उनके पास में बैड़ गया, नीचे में नरेंदर बैठा है, उपर ठाकूर बैठे, स्वयम, स्वाम्य एकानंद ने बताई भी घटना, इसलिए उसकी सत्यता पर कोई प्रश्ण नहीं, नीचे वो बैठे, उपर ठाकूर बैठे, और अचानक नरेंदर ने वह प्रश्ण पूछ लिया, जो प्रश्ण उनके मन में इतने दिनों से था, सबको पूछते थे, क्या आपने इश्वर को देखा है, रामकृष्ण परमांस को न महात्माओं को, सादूं को, विद्वानों को पूछ चुके थे, किसी ने नहीं कहा था कि इश्वर को देखा है, ये रामकृष्ण परमांस ने आखों में आखे डाल करके नरेंदर के देखा है, और आखों में आखे डाल करके का, हाँ, मैंने देखा ही नहीं, रोज देखत कि अगला कर ने का तुमको तो जरूर डिखा सकता हूँ और अचानक अपने दाहिने पेर का अंगठा ने के रिधे को स्पर्ष किया अंगठा जैसे जाकर कर दाहिने का ने अगए अपने मेरे गूरुदे बाशन में लिखा है लंडन में दिये गए हुए बाशन में बोलते हुए बताते हैं जैसे रिधे में रामकृष्ण परवांस के अंगुठे का असपरश हुआ मुझे लगा साड़ी सृष्टी गोल गोल घूम करके शुन्य में जा रही है उसे साक्षात निराकार के संपूर्ण ब्रह्मांड के विराट रूप के दर्शन हुए ऐसा लगावर में भैवीत हो गया डर गया है तैयारी नहीं होती साधना नहीं होती तो इश्वर प्रगट हो जाएगा तो डर जाएंगे जब विराट रूप दिखाया तब भी उसने हाथ जोड़ करके अरजुन ने का नहीं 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 देख पाएं डर गया और जोर से चिल्ला अरे क्या कर रहे हो मेरे माता पिता है मेरा परिवार है परिवार की याद आ गई ठाकुर ने दीरे से पह रटाया चाती को हाथ से सहला और ठीक है ठीक है और नरेंदर फिर से सूध में आ गया ठीक है ठीक है दीरे दीरे सब हो जाएगा इश्वर है मैंने देखा है तुमको दिखा सकता हूँ कहने वाला गुरू मिल गया अब नरेंदर नहीं छोड़ने वाला था मैंना आ करके रहता उनकी सेवा में लगा रहता किरतन में लगा रहता वो जैसे बताते वैसे साधना करते और उनने ने का तिरे को निराकार ठीक ह की सर्वोच स्थिति जहां कोई विकल्प नहीं होता संप्रज्ञात अप्रज्ञात उसमें निर्विकल्प सर्वोच समाधी की आवस्था कव्यल्द की आवस्था उसको प्राप्ता कर लेया नरेंद्र ने और जिस दिन समाधी लगया ऐसा अधुदानंद धाई तीन गंटे तक उसी स्थिति में बैठे रहे योगन नाम के एक और दूसरे शिष्षते है उलो ने जाकर करके हाथ लगा करके देखा उनको करन सा लगा जाकर के ठाकुर को कहते है अरे वो काश्ठमत हो गया लखडी जैसा हो गया ठाकुर ने का कोई बात नहीं उसकी बहुत दिनों की इच्छा माने पूरी की है समाधी लग गए उसकी समाधी के आनंद से बाहर निकले और रामकृष्ण परमंस के पास आए रामकृष्ण को वाँ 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 गुरू आपकी कुरपासे गुरु दे इतना अधुट आनंद आ गया ऐसे आनंद की तो कल्पना नहीं ती अब आप कुछ ऐसा करोगी में पर्मनेंट हमेशा के लिए इसी आनंद में रह सकूं अब आप सोचो फर्स्ट क्लास फर्स्ट आगया मारिकलिस्ट लेकर के गुरू के पास गया ट्यूशन वाले के पास में देखो 100 आउट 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 मिल गए तो ट्यूशन वा dan the theatellis his training in your काण कल थेरा जन्म मा का काम करने केलिए जब तक मा का काम नहीं कर लेता मैंने तेरे रिदे को लगा दिया ताला अभी यह कू स्य मेरे पास रहेगी कि और यह ब्रमानन नंद भिर नहीं मिल सकता जब्तक मा का उमन कर लो क्या है माका काम नरेंदर को पता नहीं प्रश्ण पूछ नहीं सकते हैं उस समय तो समाधी के आनंद में चलता रहा थाकुर बिमार पड़ गए इधर नरेंदर के पिताजी चले गए जो घर में अमीरी दीखती थी थोड़ा सा अपर मिलिट लाज जैसा वाता वरंता वो सब सम करने है किराय के मकान में जाके रहना पड़ा छोटा भाई की नोखरी नी 최근 इंगी नोखरी नी चिसका विवाह करना एं घर समालने के लिए कुछ नहीं मांके पास कुछ नहीं के लिए वापस साने के बाद भी मास्टित अच्छी नहीं ती तो ने अपने मित्र प्रिंस अजीत स चीन छेतडिके महाराज को पत्र लिखा कि मेरी म मा भूनेशुरी देवी पहुत किर्श्ट में उनको भोजन करने की विवस्ताथ नहीं है। मैं सन्यासी हूह, मैं मा के लिए जाकर करके पैसा नहीं दे सकता हूं, इन विदेश्यों से मेरे को पैसा मिला है। 1921 तक 1911 तक जब तक भुमनेश्वरी देवी जीवित रही स्वामी वेकानन्द तक 1902 में चले गए 1911 तक 1911 तक भुमनेश्वरी देवी रही प्रती माह 100 रुपया उस समय बहुत बड़ी कीमत थी 100 रुपय की प्रिंस अजित सिंग ने भेजा था आईसी मात्रू भकती थि अभी भुम अवस्ता में नरेंगर भिए वेक की मासर्मय को कह रहा है अब माह से कहकर कि मेरे को नोकरी लगाड़ा DC मेरे भाई को नौकरी लगाद 매 हाभी नगधि नविभु की मेरे मा के भोजन का इंत्यार तो रामकृष्ण बर्मंद ने कहा देखो माँके पास वक्यल वकालत की दरुवर्ण नीए उसके कोट में मेरी दरुवत नहीं है तेरे को मांगना है तुझा मां को मां मेरा सुनेगी अरे मां वह सब का सुनती है जा ठाक उने में बेजा नरेंद्र गया गया उस भोतारीनी के मंदिर में कई बार गया और जितनी बार गया उतनी बार इसी बाहों से गया कि कैसे मन में शंका लेकर के नरेंद्र गया होगा उस गर्वक्रु हमें अद्बुत सुन्दर काले पाशाण की मुर्थी है दक्षिनेश्वर में मा की इतनी सुन्दर मुर्थी है साक्षा जिवन नेंद्टर अंतर गया तो उसको वह उन्म我說 कि की वा पाशाण की निए डिकिए उनको सु शाक्षात मां किन दर्शन हुए महां सामने खडी हो गए किया मांगने गएते खुद के लिए नोकरी मां के *** हुए चोटाफक है तो चोटी जोटी बात नहीं मांना है वहां थाकुर को बहुत आनन्द वा गले लगाया और गले लगा कर गया कोई नियाब तेरे मां का योगक्षे मैं देखूँगा तेरे माँ को कभी भोजन की कमी नहीं पड़ेगी रामकृष्ण प्रहमंस की देहान तके बाद नरेंद्र को दाइत्व दे करके के एक दिन हाथ पकड़ करके कहा मैं सारा तरदाइत्व तेरे को देता हूँ ये गुरु भाईयों की चिंता तुझे करनी है सारे सोला गुरु भाई वराहनगर मट में रहने लगे और फिर नरेंद्र भारत के भ्रहमन पे निकला वही परश्णता मा का काम कौन सा मा का काम हिमाले आवाज देता ता जाकर के साधना करू जब-जब साधना करने जाते हिमाले की कंदराओं में जाकर के बैठते गुफा में रहते कखडी घाट नाम की एक जगा है एक पेड के नीचे साधना की उन्होंने लिखा है मैं गया उसके उस पेड के नीचे का अधुत सुन्दर वटवरिक्ष है वहाँ बैट करके ध्यान लग जाता था स्वामी किसी का भी लग जाएगा स्वामी विवेकानन्द वहाँ बार-बार जाते थे नाम अलग-अलग सच्चिदानन्द नाम लिया पहले फिर और विविदिशानन्द नाम लिया विवेकानन्द नाम भी उनको राजस्तान ने दिया ये साफे वाला वेश भी राजस्तान ने दिया राजस्तान पहुँचने से पहले ये नाम नहीं था विविदिशानन्द सच्चिदानन्द खूग घुमे जब जब हिमाले में जाते तब तक ठाकूर के आवा जाती भट तेरी तेरा जन्म इस काम के लिए नहीं हुआ है मा का काम करेगा वटव रुक्ष बनेगा से कुरों लोगों को अपने उपर आश्रे देखा अपने आनंद के लिए तेरा जन्म नहीं हुआ मोक्ष के लिए जन्म नहीं हुआ शुद्र स्वार्थमत रख अपने आनंद का, अपनी मुक्ति का स्वार्थमत रख, अने एक घटना है, हातरस में बैठे थे स्टेशन के उपर, हातरस के स्टेशन मास्तर, जो आगे चल करके उनके शिश्य बने, पहले सन्या से शिश्य सदानंद उनका नाम बना, वह आ करके तो लेट जाते थे, बेंच के उपर, वहीं बैठ करके ऐसे दूर देख रहे हैं, शुन्य में, इन्होंने जाकर करके हाथ जोड़ करके का, युवा सन्या से अप्टाइस उन्तीस वर्ष के आयू थी, गेरुए बस्तर पहना हुआ, इन्होंने का मात्मा क्या से देख रहे ह दिख रहे हैं, एक धुंदल किसी योजना आखों के सामने दिख रहे हैं, लेकिन मैं पता नहीं पाता हूँ क्या करना चाता हूँ, बंबं के इस समाज पर फट पढ़ना चाता हूँ, इस सोयवे समाज को जगाना चाता हूँ, करीब से भारत को देखा, गरीब की दिख रहे हैं, एक जगा गाउ में बैठे थे, राजस्तान की घटनाय में थोड़ा जल्दी बता रहा हूँ, राजस्तान में बैठे थे गाउ में, सामने एक चमार बैठा रहता था, तीन दिन से लोग आते थे, पेड़ के नीचे इन से कुछ-कुछ बाते सुनते थे, स्वामिय वेकानन्द को का, कि भाई, मैं तो चमार हूँ, जाती से शुद्र हूँ, मेरे हाथ का आप खानी पाओगे, मैं तुमको शिधा दे देता हूँ, तुम बना करके, पका करके खालो, कच्चा तो लई सकते हो मिर से, स्वामिय वेकानन्द ने का, सन्यासी हूँ, पक का, मैं देखूंगा राजा को, गले मिलगों, वही ब्रह्म तुमारे अंदर है जो सक्यासी है, उस चमार का आद का बोजन्त पी उस समय तो यह बहुत बड़ी ख़बर थी, उस ही खबर से वो रजा से मिले, खेतडी के राजा और दूंगता हुआ, यह कौन करांतिकारी सन् और वो दोस्ती आगे बहुत चली उससे पहले कि घटना हमारे सब के लिए बहुत महत्पपूर्ण है हम सब लोग परेशान होते ना पढ़ाई में पढ़ाई में हमारी मेमरी में गड़बर होती है याद नहीं रहता याद क्या हुआ याद नहीं आता समय पर परिक्षा में ब बार बार अब उसके निचे पेड़े उसके नीचे स्वामिवेकानन ज्यान करते थे तूब नौतन की मेरे को भी लगता था वहां जा गये वहां वाँ जाना जाए बारत में तो लगबग जाने जाना आया हूं बारत के बार मुझे जाना नी उन्हीं के कहने से जाना नी उन्हों नहीं कहा है कि इस समातर भूमी के छोड़कर एक मिनिट भी बाहर मत जाना जिन्होंने पाप किया उनको जाना पड़ता है जो पुन ने किया उनको नहीं जाना पड़ता तो मैंने कहा नहीं जाओंगा अभी तक तो पाप किया का पता नहीं, तो इसल इसलिए अभी तक क्या उन वर्ष में एक शनके लिए भी भारत-माता को छोड़के नहीं जाना पर तो वहां सेज़ जी की बग्या में रहते थे स्वामी तुरियानन जी उनके गुरु भाई उनके साथ में रहते थे तो तुरियानन जी रोज लाइबरेरी में जाते थे अभी भी वह लाइबरेरी है वहाँ पर मेरट में अब उस लाइबरेरी का लोकमान ने बाल गंगादर त यांटकोष Te aTA एड वालिलूम का एक ग्न्ठ घौज दूसरे दिन पहला वालिर वापस करके दूसरा वालुम ले जाते थे । drive तूसरे AAA लेके जा रहे ताव यह लैई तुम्हारे उपर शंका ले रहा है तब तक विवेकानन नाम नहीं था समय नाम विवी दिशानन तो बता कि तुम्हारे को शंका ले रहा है यह गए दूसरे दिन खुद गए थे हैसे जो चुनोती थे उसका तुरंट गए और जाकर गए उस लाबरेरियन के सामने बैटे अब वो सन्यासी आया तुरिया नंजी ने बता है का मैं नहीं पढ़ता मेर गुरुबाई पढ़ता है दूसरे दिन गुरुबाई पहुच गए यही वो गुरुबाई यह तुरुबाई नंजी का जो पढ़ते एक दिन में किताब तो फिलिप उपर से नीचे देखता है यह इन्होंने शुरू किया वह पहली बॉल पे क्लीन बोल्ड हुआ क्योंकि उसको अंग्रेजी ने पूछा इट सीम्स्यू आप सम्डाउट बोट माई रीडिंग एबिट्स उसको कलप नहीं थी एक सन्यासी अंग्रेजी में बोलेगा उसने का यह सू केंड़ी ट्वेलंड़ पेज़सिन वन डे लाइकान और हैं मैं पढ़ सकता हूं मैंने पढ़े तीन वालुम में यह चार वालुम मैंने पढ़ लिये इस चार वालुम में से किसी भी प्रिष्ठ पेसे कुछ भी मेरे को पूछले मैं बताता हूं काली पदो बसु ने अपनी डाइरी में लिखा है उस अंग्रेज लैबरेरियन ने कम से कम पाच्छे प्रश्ण विवेकान को पूछे और प्रतेक प्रश्ण का उत्तर शब्द लिखाय काली पदो वसुने मैंने डाइरी में पढ़ाए वो शब्द उन्होंने लैटिन का शब्द प्रयोग किया एडवर बैटीम शब्द शहा एक एक शब्द जैसा के तैसा स्वामिवेकानंद ने दोरा दिया चार स्वामिवेकानंद ने मेमरी का कॉंसेंट्रेशन का साइन्स दोनों साइन्स वहाँ पर बता है स्मृति और एक आगरता का शास्त्र बता है स्वामी जीने का जब हम बच्चे होते हैं जब हम पहले पढ़ना सीखते तो एक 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 अक्षर पढ़ते हैं उस समय हमको राम थोड़ा पढ़ने का भड़ता है फिर राम को रहाम नहीं पढ़ना पढ़ता है राम पुरा और लक्लरय ऑगते हैं और थोड़ा चंत्रेशन पढ़ता है तो पूरे के परन सर्दा पर चिंदव Summaonισ,ppاح पुरस पढ़ता हूम,प्रिष्ध पढ़ता हूं पढ़ता हूं पूरे भारत का ब्रह्मन किया राजस्तान की गटना और बता दू मैंने क्योंकि पहले मैंने कहा था कि उनका मुर्ति-पुजा में विश्वास नहीं था राजस्तान में प्रिंस अजित सिंग के दरबार की गटना है वो इंगलेंड से पढ़के आये थे हमारे जैसे यह अंग्रे जी पढ़कर के अपनी बातों पर विश्वास नहीं करते वो भी नहीं करता था प्रिंस अजित सिंग ने कहा है यह मुर्ति-पुजा बहुत बेका है पता नहीं लोग मिट्टी की पुजा करते इस मुर्ति-पुजा से हिंदु-धर्म का नुकसान हो शामी वेकानन ने कुछ नहीं बोला वेकानन सहमत नहीं थे उन्होंने उसके दरबार में दीवान थे उस दीवान को कहा मंतरी जी को कहा दीवान साब वो किसकी तस्वीर है एक बढ़ा सुंदर चित्र लगाऊ था कैन्वास पर बना हुआ बोले यह महराजा की पिताजी की तस्वीर है लिए जरा उतार करके लिए वो तस्वीर उतार करके लिए शाविय एकाननद ने दीवान को का जरा इस तस्वीर पर थूको वो दीवान ख़ला-ख़ला का आप तो ñosकोंगा और्य महाराज को इसके आई नहीं हम इस तशuire को भी स्वयम महाराजी समझते हम इसमें महाराज का प्रतिरूप देखते है पिये कानन ने अजित सिंग की तरफ देखा आप थूकोगे? इंगलेंड से पढ़के आए तूको अपने बाप की तस्वीर पे अजित सिंग ने का ख्रमा करना पैर पकड़ लिए मेरे को समझ में आ गया तुम जैसे तुमारी पिता जी को इस तस्वीर में देखते हो वैसे राम जी की मूर्ती में हमको साक्षात राम दिखाई देते हैं हम मूर्ती की पूजा नहीं करते, पत्थर की पूजा नहीं करते उसके अंदर दिखने वाले राम के प्रतिविंब की पूजा करते है सारे ऐसे बहुत सारे घटना करम हुए और विवेकानन्द पहुचे एक कन्या कुमारी वहाँ उनको अपने जीवन का लक्ष मिला वो बम बनके समाज के उपर फटने का रहस से मिला वहाँ वो समदर के बीच में शिला है जब मा कन्या कुमारी के दर्शन की इतनी सुन्दर मुर्ती है स्वामि वहकानन्द के उपर तीन मा ने साक्षाद दर्शन दिये एक भवतारी नी मा दक्षनेश्वर की एक मा कन्या कुमारी देवी पारवती जिसको अपने जीवन का लक्षम ही कन्या कुमारी में मिला था हमेशा की तरह शंकर भगवान से शादी करने के लिए तपस्या की एक पेर पर खड़े हो करके और उस अवतार में जन्म कन्या कुमारी कुमारी रहने के लिए हुआ था नहीं जिसको अपने जीवन का लक्षमिला ऐसी मापारवती वहाँ पर खड़ी है अद्पुत सुन्दर नाक में नत के अंदर जो हीरा है क्या सुन्दर दिखता है अद्बुत दर्शन है वहाँ पर मा साक्षात मा के दर्शन विवेकाननद को ही वे साश्टांगा दंड़त क्या मा मुझे मनुष्य बना दो मा मुझे मारगा बता दो क्या करना है गुरु ने कहा था मा का काम करना है किस मा का काम करना है समझ में नहीं आता माता भूनेश्वरिदेती मा शार्दा या तू भगवती किसका काम करने के लिए मेरा जन्म हुआ है उत्तर तो नहीं मिला लेकिन एक संकेत सा हुआ वहाँ वो समुद्र के बीच में शिला है बोले वो क्या नाम है उस शिला का बोले उसे श्रीपाद शिला कहते क्यों श्री का देवी का पाद पैर का चिन उसके उपर है वहाँ खड़े हो करके तपस्या की अरे वहाँ जहां देवी को साक्षा जीवन का लक्ष मिला शायद मुझे भी मिल जाए वालों को देख ज़ारा ले चलो नाव थमका तीन पैसे लगेंगे सक्चा सन्यावसी था बड़े-बड़े फडी व पूरे भारत का ब्रह्मन बिना एक पैसा पास में रखे किया उस सन्या से अर्वा कन्या कुमारी में पचे नाव वालों ने का बिना पैसे के नहीं ले जाएंगे उन्तिस साल का युवा चलांग लगा दी उस लहरों के बीच में अभी हम गहे थे दो मेने पहले तो मेरे साथ तीन युवा साती थे जैसे वो नाव से जाते हैं वो नाव लहरों पे जूलती है तो सारे सव दोसों लोग नाव में में बहा करते हैं डर जाते हैं और यह उन्ति सो भानवे 1892 24, 25th and 26th December तीन दिन और तीन रात्री तक ध्यानस तबैठा और वहाँ उनको जीवन का लक्ष मिला वहाँ तैवा पूरे सोते हुए भारत को जगाने के लिए मेरा जन्म हुआ है जिस मा का काम करने के लिए गुरु ने कहाता वो मा भारत मा है जिस भारत मा का काम करने के लिए और फिर वो लक्ष ले करके शिकागो गए घश्ट सैन किये बहुत कथाए है बहुत घटनाए है लेकिन शिकागो में मेरे प्यारे बहनों और भाईयों का और सारे भारत ने उनको जाना, फिर भारत वापसा करके सन्यासी संगटन किया, रामकृष्ण मठकी स्थापना की, सोतो वे भारत को जगाया, सेवा कारे को ला, माधव की सेवा ही, माधव की सेवा है, मनुष्य मात्र की सेवा करने का संदेश दिया, विवेकानन्द ने भारत को जगा आलियादी, यू इंडियान गेट आउट, यू ब्लाग गेट आउट, अपमान किया, उस सारे अपमान का विश पीने के बाद इस नील अकंठ ने उस सबाह में खड़े होकर के उन अमेरिका वालों को, जिन्होंने अपमान किया था पक पक पर देड़ महने तक, उनको भाईयो बहनों का आत्मियता से, सामने खड़े होया लोगों को लगा कि जैसे मेरा भाई बोल रहा है, खोया हुआ भाई मिल गया, एक महला लिखती है, मुझे लगा कई बच्पन में खोया हुआ भाई तो आपस नहीं आया, वो चरकर के गई, उनका चोगा पकड़ लिया, कोई हाथ मिलाना चाहते है, तीन हजार लोगों में एक साथ बंदुत्व खड़ा हुआ, पूरा अमेरिका खड़बढा करके जाग उठा, और जैसे अमेरिका नित्त अक्तालिया बजाई भारत ने विवेकानन्द को स्विकार किया, जब भारत में वापस आये तो सारे भारत ने स्वागत किया, विवेकानन्द ने सोते भारत को जगा दिया, कितने खांतिकारी को ने प्रेना की, कितने इंडस्ट्रियलिस ने, जमशेट जी टाटा ने उनसे प्रेना ली, प्रफुल चंद्र राय ने उनसे प्रेना ली, जगदिश चंद्र बसू ने उनसे प्रेना ली, सुभाई चंदर बोस कहते है आज विवेकानन्द होते तो मैं आजा दिन्द सेनाव अगरे नहीं करता मैं तो उनके चरणों में बैठा उनका शिश्य बन जाता हूँ पूरे सोते भारत को उन्हों जगाया हेमचंदर घोष नाम के बहुत बड़े करांतिकारी ने पत्र लिखाए विवेकानन्द ने कैसे धाकेश्वरी के मंदिर के बाहर के धर्मशाला में जब वो अपनी मां को धाकेश्वरी का दर्शन करने लेगे थे उनकी कुलदेवता थी धाकेश्वरी ऐसे विवेकानन्द ने चार जुलाए 1902 को शरीर छोड़ा उन्हों ने कहा मैं शरीर छोड़ करके चला गया हूँ लेकिन आपके साथ काम करूँगा जो जो हुआ भारत माता के लिए काम करेगा मैं उसके कंदे से कंदा लगा करके काम करूँगा 30 साल से राष्ट कारे कर रहा हूँ 1990 से 24 गंटे 365 दिन भारत माता के लिए समरपी दोने का सौभाग गे इस जीवन में मुझे प्राप्तमी रहुआ है मेरी मा के आशिरवात से और मैं धावे के साथ कहता हूँ जब भारत के लिए काम करते तो ऐसा लगता है विवेकानंद साथ में बैठे ये फोटो नहीं रखे साथ में वा कई कंदे से कंदा मिला करके विवेकानंद साथ में काम करते हैं ऐसा अनुबह होता है नरेंद्र का विवेक अनंद बनता है, सामान निवेक्तिया, सामान ने कार्य कर जाता है, संगठन खडा कर अगरूढ कर देता है, आएए हम भी अपने जीवन में अपने माता पिता की सेवा करें, मात्रुपक्ती, भारत भक्ती, ki, प्रफिश्वर्ण बनाने के लिए विवेकानंद बनकर योगदान देने का और अपने जीवन में संकल्पले आज अक्षे तृतिया का दिन है साड़े तीन मूर्तों में से एक मूर्त है कहते हैं आज के दिन जो संकल्पले ते उसको इश्वर भी पूर्ण करता है आज यदि ह संकल्पलेंगे माँ भारती के लिए कुछ करने का तो वास्तविक्ता में संकल्प पूर्ण हो दन्यवाद प्रियान जी प्रश्णों के लिए समय बचाए है क्या स्कूल दिल्ली उनका एक प्रश्ण है कि आज की परिस्थिती देश्टी भावी प्लिलवी को अज की ततकारिक परिस्थिती में और सख्रवकार! परस्थिते में भी बहुत अध्वुत अवसर भारत के पास में पिछले दस वर्षों में जैसे अवसर भारत के पास में हैं वैसे अवसर इतियास में दोजार वर्षों में नहीं हैं हमारे रिश्यों का हमारे पूर्वजों का स्वामी वेकानंद का सपने एक पत्र में उन्हो में भविश्य में देखता हूं कि दिर्श मेरी आखों के सामने जिवन तस पश्कता से दिखाई देता है कि यह मेरी भारत माता चिरपुरादन भारत माता फिर एक बार विश्व के सियासन पर नहीं और गुरू के पदपरासी नहीं आई ये मंगल अगान से और उद्गोशों से सारे विश्व के सामने उसकी घोशना करें वेवेक अनंद ने स्वपन दिखाता है उसस्वपन को साकार करने का समय आ गया है हमारे लिए वो तो देखते देखते छोड़ गया है लेकर हमार सब्सक्राइब करना है और ज्यादा से ज्यादा समय देना है यही यूवापीड के लिए स्वामी वेकानंद का संदेश है वो कहते है यूवा सातियों को मदरास में दिएगे भाशन में इतना आद्बूत वाक्य है मेरे यूवासातियों मैं आप से बहुत प्रेम करता हूं मैं आप से प्रेम करता हूं और इसलिए चाहता हूं कि आप अपने मातरू बुमिवर कारे करते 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 न्योच्छावर हो जाए क्या प्रेम है मलिदान होने की कलपना कर रहा है ऐसा प्रेम उन्होंने का इन युवाव में से मेरे साथ या आएगा आप सब कुछ कर सकते हो केवल अपने आपको समर्पित करने के आवश्यक्ता है उनका वाक्य है अद्बूत वाक्य है इस दे टाइम तो डिसाइड यूर फ्यूचर यही भूमी के लिए उनका वाक्य है क्यूंकि भगवान के चरणों में ताजा पुष्प चड़ाये जाते मुर्जाये हुए नहीं गलिद गात्र होने के बात नहीं इसी समय राश्ट्र का काम करने का समय आईए अपने आपको समर्पित करे और माभारती को फिर एक बार अपने लुए कानन का युवाहों के लिए संदेशार आपने जों पिशले बावण में सब को मंत्र्मुक्द करके नहीं कोAnn चीजर को कि स्वामी जी ने जब शिकागों में भाशन दिया होगा तो उस तेज की उस ओज की क्रणे जो आपने तप द्वारा खुद के अंदर सिद्ध की हैं कैसे पूरी दुनिया उनके उनके भाशन को सुनने के लिए मत्रपुक्त हो गई होगी आपका बहुत-बहुत धन्यवाद आपको सभी बच्चों की तरफ से इस बाल सभा की ओर से बहुत-बहुत प्रणाम करते हैं बहुत-बहुत धन्यवाद सभी बच्चे लगातार बाल सभा से जोड़े रहें आगे हम जानेंगे किश्मीर के राजा समराठ नलिता दित्त के बारे में बंगाल के क्रांतिकारी आपको पुरुष आधर निये लाचित बुर्भकुन के बारे में तो ऐसे अनेक क्रांतिकारों के बारे में हम लोग जानने के लिए बाहल सभा से जोड़े रहें बाल सभा कारिक्रम समय समय पर सोशल मीडिया पर पोस्ट किया जाएगा सभी बच्चों को बहुत नमस्कार नम्राव बाह